नमस्कार दोस्तों सुजय एग्रिपर आप सबका फिर से स्वागत है और आज मैं लेकर आया हुआ बहुती बहत्रिन क्वालिटी के मक्का दिखाने के लिए आप लोगों को और दिखाऊंगा वह का आप लोगों मेरे सामने देख सकते हो यह मक्के का खेत है और इसमें जो मक्का हुआ है वह भी देख सकते हो बहुती बढ़िया मक्का हुआ है इस सामने तरफ से आप देख लेजिए और अंदर म जाएसे दीख़्ा है उससे अच्छा अंदर हुआ है और एक नए कमपणी बहुती जवर्दस्त कमपणी व्रिवेंट कमपणी नहीं हुआ है यह अपकेम्ट देख सकते हो मक्का आप देख सकते हो जवरदस्त हुआ है तो इस में फूल आप लोग देख सकते हो जवरदस्त मक्का हुआ है और दोस्तो एक बहुत बढ़िया मक्का हमें मिल गया है ब्रिविवेंट कमपणी का तो यहां पर डिमो लगा था कि कैसा होता है पहले देखेंगे फिर उसको आप लोगों को दिखाएंगे तो डिमो लगा था एक ही प्लॉट में लगा था और एक ही प्लॉट में बहुत ही अच्छा जो है मक्का हुआ है तो अगले साल से यह मक्का मार्केट में बहुत अच्छ चलेगा अब लोग देख सेकते हो जवर्दस्त मक्का हुआ है बहुत बढ़िया जवर्दस्त मक्का हुआ है प्रमक्य का ग्रोप्त बहुत अच्छा हुआ है और पूरा आखरी तक भरा हुआ है मक्का पूरा आखरी तक पूरा भरा हुआ है इसका जो दाना है पूरा आखरी तो इस प्रकार से जवर्दस एक मक्का हमें मिल गया है यह जो है रवी सिजन में रवी सिजन का मक्का है तो दोस्तों इस प्रकार से आप लोग यह दी मक्का लोगे तो आप लोग अच्छा मक्का देखके चैन करके ही लेने से बरिया रिजल्ट आप लोग को मिलेगा कि आप लोग देख सकते हो मक्य के ग्रोप बहुत ही जवर्दस हुआ है कि पूरा आकरी तक पुरा भरा हुआ है मक्का कदाना इसमें मक्य के बारे में contexts के लिता है करके में आप λोग बताएंगे कि में अपलोग देख सकते हो इतना बढ़िया हुआ है पूरा आकरी तक में दिख सकते हो और निचे निचे हुआ है ज्यादधा उपर ने पूरा नीचे नीचे इस परकार से आप लोग यह दि बीजो का चैन करेंगे तो आप लोग को अच्छा पैदावार मिलेगा और बड़िया रिजल्ट आप लोग को देखने को मिलेगा तो दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब करें करें कॉम